हलो फ्रेंड्स मैं हूँ राज आप देख रहो मेरी यूट्यूब चैनल आ रहे हैं बोपिनियान फ्रेंड्स फिर से आपका दोस्त आपका भाई यूट्यूब रिलेटेड एक नए कैंटेंट एक नए वीडियो लेके आपके सामने आ गया है सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले है अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सकाइब करते हैं बेल आइगन को प्रेस जरूर कर लेना और नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर देना एक्चुएली फेंट यूटूब पर मॉनिटाइजेशन के लिए ये जो 4000 घंटे का वाच्टाइम है न ये जो माइल्स्टोन है ये बहुत बढ़िया है और हम सभी ने जो कोई नए यूटूबर मालो यूटूबर चैनल क्रियेट करते हैं नए ने वीडियो अपलोड करते उन लोगों के मैंन में एक ही बात चलता है कि कब मेरा 1K सब्सक्राइबर पूरे हो जाए 4000 आवर्स वाच्टाइम पूरे हो जाए तो ये 4000 आवर्स का वाच्टाइम मैंने पहली बोला ये बहुत बढ़िया एक माइल्स्टोन है और इसके लिए हम लोग कुछ भी करते हैं ल कि मालनो मेरा चैनल पर 5K या फिर 5.5K वाच आवर्स कोंप्लीट हो गया, तो हम लोग समस्ता है कि तो चलो मेरा तो वाच आवर्स कोंप्लीट हो गया और वान के सब्सक्राइबर बहुत दिन पहले ही कोंप्लीट हो चुका था तो आप हम चैनल को मॉनिटाइज गे लिए या फिर 3500 hours मतलब 4000 hours watch time complete ही नहीं दिखा था तो हम लोग सुचते हैं क्या भाई ये क्या हो रहा है YouTube मेरे watch hours को update नहीं कर रहा है monetization section पर मेरा वहाँ पर 5 के दिखा रहा है यहाँ पर 4 के भी नहीं हुआ यह क्यूं नहीं हुआ हम लोग बहुत घबरा आजाते हैं और बहुत tension में आजाते हैं कभी कभी हम लोग YouTube टीम को message send कर देते हैं feedback send कर देते हैं लेकिन यह सारे कुछ करने से पहले हम लोगों को YouTube community guidelines को समझना पड़ेगा बहुत सारे नए creator क्या करते हैं उनके पस time नहीं है बस channel बनाया और video upload कर दिया और 4000 घंटे के पीछे पड़े गया अरे भाई community guidelines को अच्छे तरह से read करो YouTube के नहीं तो आपको बहुत सारे कुछ समझ में नहीं आएगा अगर read करने के इतना time आपके पास नहीं है तो जो लोग हमें से जितने सारे यूटूबर यूटूब आपडेट बताते रहते हैं तो उन आपडेट को देखा करो उन आपडेट को पूरी तरह से देखो समझो मेरे भी YouTube community guidelines के उपर पोर्टाल एक वीडियो मैं upload करके रखा हूँ उस वीडियो को देखो नहीं तो आप एही problem हेस करोगे क्योंकि YouTube का यह जो monetization के लिए 4000 hours watch time है ना इनका बहुत सारे rules है बहुत सारे system है बहुत सारे criteria है यह सब कुछ आपको अच्छे तरह से पता होना चाहिए बस एही rules अब लोगों को आच बता रहा हूँ अच्छे तरह से वीडियो को देखिए समझिए rules no.1 आपके चैनल पर जो 4000 hours watch time चाहिए ना वो public watch hours होना चाहिए मतलब public से आपका जो वीडियो आएगा वहां से ही वो watch hour complete होना चाहिए इसको समझना पड़ेगा आपको rules no.2 आपके चैनल पर अगर कोई वीडियो प्राइबेट है मनलो उस वीडियो पर बहुत ज़्यादा व्यूज आया है 5K, 7K या फिर 10K और वहां से ही आपका 1K hours watch time complete हो चुका था तो वो watch hours public नहीं है प्राइबेट है तो वो यहां पर monetization के लिए applicable नहीं होगा यहां पर add नहीं होगा Rules No.3 अगर आपके चैनल पर कोई वीडियो अनलिस्टेड है मनलो आपका उस वीडियो बहुत ज़्यादा वाइरल हुआ उहां से ही आपका 3000 hours watch time आया है लेकिन वीडियो अनलिस्टेड है उनमें से 1 hours watch time भी आपके चैनल पर monetization के लिए applicable नहीं होगा add नहीं होगा वहां पर Rules No.4 अगर मनलो आपने कुछ भी एक वीडियो बना दी टेंडिंग वीडियो टेंडिंग टोपिस पर वो आपके चैनल के categories का वीडियो नहीं है तो वहां से आपका बहुत ज़्यादा views आ गया वहां से ही आपका चैनल पर 4000 hours watch time complete हो गया और आपने क्या किया कुछ दिन बात आपने category का वीडियो उस चैनल पर डालना start किया और उस वीडियो को delete कर दिया तो उस deleted वीडियो का subscriber जो होगा वह आपके चैनल पर रहेगा लेकिन उसका जो watch time होगा एक भी watch time यहाँ पर add नहीं होगा मॉनेटाइजेशन के लिए रूल्स नमबर फाइब अगर मान लो आपने बहुत दिनों तक चैनल पर महनत की फिर भी आपका चैनल पर ज़्यादा subscriber नहीं आ रहा तो आपने सोचा के मैं कुछ रूपिया यहाँ पर लगा के मेरे कुछ वीडियो को प्रोमोट कर दू Google AdWords के थू वहां से अगर मेरा कुछ सब्सक्राइबर आ जाए तो चैनल ग्रोव हो जाएगा तो यह आप कर सकते हो लेकिन वहां से जो सब्सक्राइबर आएगा वो आपके monetization के लिए count की जाएगी लेकिन उस Google AdWords के थू अपने जिस वीडियो को प्रोमोट कर वाया वहां से जो watch time आएगा उस watch time आपके monetization के लिए applicable नहीं होगा मतलब उस watch time से वान आवार watch time भी आपके monetization watch hours पर add नहीं होगा और भी कुछ बाते हैं नए नए कुछ rules आया है यह भी आपको समझना पड़ेगा यह जो rules यह पहले से था और नए जो rules आया है ओ क्या है अगर आप मानलो अभी shorts बहुत ज़्यादा viral हो रहा है बहुत ज़्यादा views आ रहा है watch time भी आ रहा है मानलो अपने अपके चैनल पर 18 shorts वीडियो डाल दी और उन में से 2-3 वीडियो बहुत ज़्यादा viral हो गया वहां से बहुत ज़्यादा views भी आया और वहां से 500 hours watch time भी आ चुका है आपका तो ओ जो watch time होगा वह भी आपके चैनल पर monetization के लिए add नहीं होगा हाँ अगर आपका उस short वीडियो को कोई भी suggested में जाएगा वहां से click करके देखेगा या फिर browse feature से कोई मानलो सार्च करके वो वीडियो को देखता है तब उनका watch hours यहाँ पर add होगा लेकिन source के जो टैब है उहाँ पर अगर swipe आप करके आपका वीडियो देखता है तो उहाँ का watch hours यहाँ पर count नहीं होगा और number two जो नए update जिन लोगों के पास story टैब है अब लोगों को पता है कि एक story टैब है यूटूब पर उहाँ पर story टैब पर बहुत सारे creators क्या करते है कि आपने जो नए वीडियो है नए जो uploaded वीडियो है उनका link उहाँ पर share करते है तो अगर उन story टैब से कोई भी viewers क्लिक करके आपका उस वीडियो देखता है और उहाँ से जो watch time आएगा वो watch time भी यहाँ पर monetization के लिए add नहीं होगा तो आप समझिए कितने सारे rules है कितने सारे criteria है तो मालो आपके channel पर analytics पर दिखा रहा है कि आपके channel पर 6000 hours watch time है लेकिन उहाँ पर 2000 hours जो watch time है यहाँ से ही आया है deleted video, unlisted video, private video, story tab, shorts video यहाँ से आया है तो यह सब तो monetization के लिए count नहीं होगा न तो यह आपको समझना पड़ेगा यही ज़्यादा attention लेने से या फिर दिमाग गरम करके कुछ फाइदा नहीं है आपको यह समझना पड़ेगा, rules आपको समझना पड़ेगा तो बस यही आप लोगों को बताना था, यह सारे rules आप लोगों को अच्छे तरह से समझा दिया फिर भी अगर आपके मन में कोई सावाल है तो आप मुझे comment करके बता सकते हो और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक करते हुए, share जरूर कर देना मैं आज के लिए चलता हूँ, मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जाई हिंद